नमस्कार आप देख रहे हैं सियासत का खेल जवन पूर्जिले की मलहानी बिधान सभा में छेत्र के सभी थानों में यादो बिरादरी के पुलिस कर्मियों के तबादले से सपा कारकरताओं और लकी यादों के समर्थकों ने अपत्ति जताई हैं आपको बता दें कि कुछ दिनों से लगातार फेस्बुक सोसल मीडिया पर एक पुष्ट देखा या रहा है जिस पर समाजवादी पार्टी के कारकरता और सपा के युवानेता लकी यादों के समर्थक पुष्ट कर रहे हैं कि मलहानी बिधान सभा के थानों से यादो जाति के पुलिस कर्मियों को तवार्ला करिया रहा है और ये सब भाजवा सरकार दोरा जान बूचकर उप्चुनों को देखते हुए किया रहा है आपको बता दें कि अब यह मामला काफी बढ़ गया है मलहानी से समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी लकी यादों के समर्थक का दा मिल चके वहीं अब इसी मामले पर समाजवादी पार्टी के दिग्गनेता पूर्व सांसर रमा कांती यादो ने अपने फेस्बुक के अफिसियल पेस से पोश्ट के मार्ध्यम से सपानेता लकी यादों का समर्थन किया है सपानेता रमा कांत यादों ने अपने फेस्बुक पेस से लिखा है की जवनपुर की मलहानी बिधान सबा सीट से सपा के भावी प्रत्यासी सोर्गिये पारसनात यादों जी के सुपुत्र लखी यादों की जीत होगी उन्होंने आगे लिखा है की सरकार चाहे जितने भी पेतरे आजमाले परन्तु मलहानी की जन्ता सुर्गिये पारसनात यादों को सच्ची सद्धान्जली अरपित करते हुए लखी यादों को बिजई बनाएगी आपको बता दें की सोचल मीडिया पर काफी दिनों से या पोश्ट हो रहा है और मलहाने भी रहान सभा में जितने भी ठाने हैं वहां के यादों का तबादला किया जा रहा है जिस पर अब काफी हंगामा भी है सपानेता बाहु बली पूर्व सांसर अरमा कांत यादों ने इस मुद्धे पर लखी यादों का समर्थन किया है और उन्होंने अपने फेस्बुक के आफिसली पेस से उन्होंने कहा है कि भाटपा चाहिए इतना पैतरे अजमाले जीत लखी यादों की होगी अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बिल बटन जरू दबाएं वीडियो देखने के लिए धन्नवाद